Michael Jackson उन इंसानों में से एक थे जिनको कम से कम डेढ़ सौ साल तक इस दुनिया में जीना था। इसके लिए उन्होंने अपने घर में 20 डॉक्टर्स की एक टीम हायर कर रखी थी, जो डेली उनके सिर के बाल से लेकर पैर के नाखूनों तक की जांच करते थे। इतना ही नहीं, उन्होंने 10 ऐसे लोग हायर कर रखे थे जो उन्हें इमरजेंसी के टाइम में अपने ऑर्गन्स दे सकें, यानी कि बॉडी पार्ट्स, जैसे कि अगर उनकी किडनी, लीवर, आंखें या शरीर का कोई भी अंग डैमेज होता है तो वे लोग अपना बॉडी पार्ट दे सकें। Micheal Jackson के घर में 20 लोगों की एक ऐसी टीम थी जो उन्हें रोजाना एक्सरसाइज करवाती थी और जब भी Michael Jackson पब्लिक प्लेस में जाते थे तो वे अपने फेस पर मास्क लगाकर ही जाया करते थे और बिना ग्लव्स पहने वह किसी चीज को छूते तक नहीं थे। इसी के साथ उन्होंने अपने घर में एक लैब भी बनवा रखा था जिसमें उनके खाने की एक एक दाने को चेक किया जाता था और बिना डॉक्टर के परमिशन के उन्होंने 25 साल तक एक निवाला भी नहीं खाया। इन सब के बाद वह रात को सोने के लिए 70 लाख के ऑक्सीजन बेड का यूज किया करते थे, क्योंकि ऑक्सीजन बेड में सोने से व्यक्ति कम बूढ़ा और ज्यादा सुंदर दिखता है। मतलब कि देखा जाए तो मौत को चकमा देने की फिराक में थे माइकल जैक्सन। लेकिन इन सब के बावजूद भी 25 जून 2009 को उनकी 50 साल की उम्र में ही मौत हो गई।